तो गाइस रियलमी ने लॉन्च कर दिया एंट्री लेवल का और एक नए शानदार स्मार्टफोन Realme C30। देख ही सकते हो आपको कुछ इस टाइप लुक मिल जाएगा। लुक्स के मामले में ये फोन काफी आगे है एंड सेम प्राइस पे इस फोन को रियलमी ने लॉन्च किया है सेवन फोर डबल नाइन। इस प्राइस पॉइंट पे रियलमी का जो प्रीवियस फोन आता था C eleven twenty twenty one, looks के मामले में ये फोन आगे रहता है, लेकिन कैमरा फीचर्स के मामले में थोड़ा सा डाउनग्रेड लगा सी इलेवन से। लेकिन यहाँ पर आपको बैक साइड के अंदर कोई भी स्पीकर्स नहीं मिलता है, जो कि काफी पॉजिटिव साइड रहा। और इस फोन को मैं लगातार पांच से दस दिन से यूज कर रहा हूँ। मुझे लगा था एक कैमरा रिव्यू करना चाहिए, क्योंकि एंट्री लेवल वाइज आपको काफी कंपनी अच्छे कैमरा प्रोवाइड करते हैं और काफी कंपनी एकदम बकवास जैसा कैमरा प्रोवाइड करता है। लेकिन आज हम देखेंगे इस सी थर्टी में आपको कैसा camera quality मिलता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू कर। तो गाइस पहले हम लुक्स एंड डिजाइनिंग के मामले में बातें कर लेते हैं। यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का लुक्स मिल जाएगा, जहाँ पर सिंगल कैमरा मिलता है, लेकिन जो कैमरा का आसपास का डिजाइनिंग देख सकते हो वो काफी नई एंड अट्रैक्टिव डिजाइनिंग आपको मिल रहा है। जो मेन कैमरा है ना, सिंगल कैमरा, वो आपको 8 मेगापिक्सल का मिल रहा है एपर्चर एफ टू पॉइंट जीरो के साथ। उसी साइड में आपको एलईडी फ्लैश लाइट देखने को मिलेगा। फ्रंट की तरफ मिलता है फाइव मेगापिक्सल का कैमरा एपर्चर एफ 2.2 के साथ। और गाइस कैमरा इंटरफेस की बात किया जाए तो आपको कुछ इस टाइप इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां पर कुछ ज्यादा ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। यहां पर कैप्चर मोड मिलेगा, यहाँ पर ऑटो एचडीआर का मोड मिलता है, काफी सारा फिल्टर्स भी मिल जाएगा। यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड मिलता है, लेकिन पोर्ट्रेट शॉट इस फोन का मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। Bokeh intensity increase and decrease करने का ऑप्शन मिलता है, बट ये ऑप्शन मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। वीडियोस का ऑप्शन मिलता है, इसके अलावा आपको मोड ऑप्शन के अंदर pro mode, panorama mode and night mode provide किया जा रहा है। तो इस फोन से मैंने काफी सारा शॉट ले चुका हूँ, आगे आपको एक एक करके दिखाऊंगा विदाउट कलर करेक्शन। एंड ये सारे फोटोज अगर आपको देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हो, वो सारे फोटोज डाउनलोड करके आप इस फोन का एग्जैक्ट फोटो क्वालिटी चेकआउट कर सकते हो। तो गाइस इस फोन से अगर आप sixteen is to nine frame size पे कोई भी फोटोज वगैरह लेते हो, डे लाइट शॉट, आउटडोर शॉट, तो कुछ इस टाइप फोटोज निकल के आएगा। और गाइस यहाँ पर photo quality entry level wise मैं कहूँगा काफ़ी शानदार आता है, काफ़ी अच्छे डिटेल्स मिल जाएगा। और शार्पनेस लेवल की बात किया जाए वो भी काफ़ी अच्छा आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। यहाँ पर मैंने जितने भी फोटोज ले चुका हूँ, कोई भी हार्ड सनलाइट के अंदर नहीं ले चुका हूँ, सॉफ्ट लाइट था तभी मैंने सारे फोटोज क्लिक कर चुका हूँ। कलर्स थोड़ा सा आपको बूस्टेड मिलेगा और रियलमी के ज़्यादातर फोन्स के अंदर बार बार जो कलर्स वगैरह देता है वो थोड़ा सा बूस्टेड रहता है। ग्रीन कलर्स थोड़ा ज़्यादा ही आपको बूस्टेड मिल जाएगा, लेकिन ओवरऑल फोटो जो क्वालिटी आपको मिलता है एंट्री लेवल वाइज मैं कहूँगा ठीक ठाक है, काफी अच्छे क्वालिटी प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पर एचडीआर के मामले में थोड़ा बातें करना चाहूंगा। काफी सारा मैं फोन्स की रिव्यू कर चुका हूँ। लाइक थोड़े दिन पहले मैं वीवो का एक फोन्स का रिव्यू किया था, तो एंट्री लेवल पे वीवो आपको ऑटो एचडीआर का ऑप्शन नहीं देता है और काफी सारा कंपनी भी नहीं देता है। तो उस मामले में ये फोन काफी अच्छा था, आपको ऑटो एचडीआर का ऑप्शन मिलता है, जहां पर मुझे कुछ ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं लगा, लेकिन ये जो ऑटो एचडीआर है ना काफी हेल्पफुल रहता है फोटो कैप्चर करने में, लाइट बैलेंस एडजस्ट करने में। और यहाँ पर देख सकते हो मैंने ऑटो एचडीआर ऑन करके कुछ सारे फोटोज ले चुका हूँ, जहां पर डायनामिक रेंज वगैरह एज ए एंट्री लेवल आपको काफ़ी अच्छे प्रोवाइड किया जा रहा है। तो गाइस इस फोन के कैमरा के अंदर कुछ ज़्यादा आपको फीचर्स नहीं मिलता है और कोई भी क्लोजअप शॉट लेने के लिए आपको डेडिकेट लेंस वगैरह तो नहीं प्रोवाइड किया जा रहा है, लेकिन मैंने फिर भी कुछ क्लोजअप शॉट लेने का कोशिश कर चुका हूँ। यहाँ पर मैंने जो फ्रेम साइज रखा क्लोजअप शॉट लेने के लिए four is to three frame size and वहाँ पर जाकर मैंने कुछ जूमिंग करा 1.5x तक एंड मैंने ये सारा फोटोज क्लिक कर चुका हूँ। देख सकते हो आपको कुछ इस टाइप क्लोजअप शॉट निकल के आएगा, जहां पर डिटेल्स मुझे काफी बेहतर लगा, लेकिन कलर्स वगैरह मुझे नॉर्मल फोटो से थोड़ा और भी बूस्टेड लगा। यानी अगर आप क्लोजअप शॉट लेना चाहो इस फोन से तो थोड़ा और भी कलर्स आपको बूस्टेड प्रोवाइड किया जाएगा, लेकिन डिटेल्स वगैरह एज मैं कहूँगा 8 मेगापिक्सल वाइज आपको इनफ प्रोवाइड किया जा रहा है। अब बढ़ते गए इस पोर्ट्रेट शॉट की तरफ, तो यहाँ पर आपको Realme portrait shot का ऑप्शन मिल रहा है और काफ़ी कंपनी आपको सिंगल कैमरा पे भी पोर्ट्रेट शॉट देता है, लेकिन वहाँ पर काफ़ी अच्छे से काम करता है, काफ़ी अच्छे से वर्किंग करता है, क्योंकि सॉफ्टवेयर का जो ऑप्टिमाइजेशन रहता है वो काफ़ी अच्छे रहता है। लेकिन रियलमी यहाँ पर आपको जो भी सिंगल कैमरा के अंदर पोर्ट्रेट शॉट प्रोवाइड किया जा रहा है वो कुछ खास आपको नहीं मिल रहा है। मैं आपको कुछ सारे पोर्ट्रेट शॉट्स दिखाना चाहूंगा, जिसके अंदर आपको बताना चाहूंगा पोर्ट्रेट शॉट के अंदर आपको बोकन का जो इंटेंसिटी है ना वो इंक्रीज डिक्रीज का ऑप्शन भी मिलता है, लेकिन मैंने बोकन इंटेंसिटी इंक्रीज करके भी कोशिश कर चुका हूँ काफ़ी सारा फोटोज लेने का, तो वहाँ पर बोकन का जो इफेक्ट मिलता है यानी जो ब्लर पार्ट रहता है वो आपको उतना अच्छा एंड क्लियर नहीं मिलता है। देख सकते हो आपको कुछ इस टाइप पोर्ट्रेट शॉट वगैरह निकल के आएगा। सब्जेक्ट का कलर्स की बात किया जाए तो यहाँ पर भी हल्का सा मुझे बूस्टेड लगा, लेकिन ओवरऑल पोर्ट्रेट शॉट मुझे पसंद नहीं आया। अब गाइस थोड़ा आपको नाइट शॉट दिखाते हैं। एंट्री लेवल वाइज आपको नाइट मोड प्रोवाइड किया जा रहा है, ये मुझे काफी अच्छा लगा। लेकिन यहाँ पर देख सकते हो मोड सेटिंग्स के अंदर जो नाइट मोड आपको अलग नाम से मिल रहा है, नाइट प्रो मोड। एंड आपको मैं कहना चाहूंगा गाइस ये नाइट मोड ठीक ठाक से वर्किंग नहीं करता है, जहां पर आपको लो लाइट है काफी सारा नॉइज वगैरह देखने को मिलेगा। और इसके अलावा मैंने उस सारे फोटोज ले चुका हूँ रोड के आसपास जितना नॉर्मल लाइट कंडीशन होता है वहाँ पर, तो वहाँ पर मुझे लगा कि लाइट बैलेंस को थोड़ा इंक्रीज करने का कोशिश किया जा चुका है। लाइक तुम कोई भी फोटोज के अंदर कॉन्टेस्ट लेवल बढ़ा दो या ब्राइटनेस लेवल बढ़ा दो, कैसा फोटोज से मिलता है उसी टाइप का आपको फोटोज मिलता है। कोई भी शार्पनेस लेवल के अंदर इंक्रीज का कोशिश यहाँ पर नहीं किया जा चुका है। तो नाइट मोड मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। एज ए एंट्री लेवल चलो आपको कॉम्प्रोमाइज कर लेना चाहिए, काफ़ी कंपनी तो आपको नाइट मोड नहीं प्रोवाइड करता है, तो रियलमी आपको प्रोवाइड कर रहा है, चलो ठीक ठाक है। फ्रंट कैमरा की बात किया जाए तो 5 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिलता है और डिफॉल्ट सेटिंग्स में आपको कुछ इस टाइप का फोटोज आउटपुट मिलता है। और यहाँ पर देख सकते हो फेस हल्का सा एक्सपोज है और स्किन टोन जो आपको मिल रहा है ना थोड़ा सा वार्म टोन आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। और सेम फोटोज मैंने ब्यूटी ऑफ करके क्लिक कर चुका हूँ, यहाँ पर देख सकते हो साइड बाय साइड आपको कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा। हालांकि थोड़ा जो स्ट्रक्चर्स वगैरह है उस पर आपको डिफरेंस मिल जाएगा। यहाँ पर भी आपको वार्म टोन प्रोवाइड किया जा रहा है जो ब्यूटी ऑफ करके मैंने फोटोज क्लिक कर चुका हूँ। एंड ओवरऑल फोटो क्वालिटी ठीक ठाक लगा, अननेसेसरी यहाँ पर ब्यूटी एडेड नहीं है, जो कि रियलमी का काफ़ी सारा फ़ोन्स के अंदर पहले मिल चुका है। तो यहाँ पर रियलमी थोड़ा सा सुधार करने का कोशिश कर चुका है। आप नॉर्मल सेल्फी ले सकते हो, लेकिन आप पोर्ट्रेट मोड से अगर सेल्फी लेना चाहते हो तो ये फ़ोन के अंदर आपको नहीं मिलता है। लेकिन रियलमी का इसी प्राइस पॉइंट पे यानी 7500 की फ़ोन पे पहले आपको पोर्ट्रेट शॉट्स फ्रंट कैमरा के अंदर मिलता था, तो उस मामले में ये फ़ोन का फीचर्स काफ़ी डाउनग्रेड है। और गाइस यही था कुछ कैमरा के मामले में बातें। अब थोड़ा वीडियोस के मामले में बात किया जाए तो इस फोन की बैक कैमरा से आप मैक्सिमम वीडियोस रिकॉर्डिंग कर सकते हो ten eighty P thirty F P S and front camera से मैक्सिमम वीडियोस रिकॉर्डिंग कर सकते हो seven twenty P thirty F P S. तो चलिए आपको कुछ सैंपल दिखाते हैं।
तो गाइस ये वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है Realme C30 की फ्रंट कैमरा से और यहाँ पर जो आपको मैक्सिमम रेजोल्यूशन मिलता है फ्रंट कैमरा के अंदर seven twenty P thirty F P S. And guys यहाँ पर वीडियो क्वालिटी वगैरह देख सकते हो काफ़ी अच्छे है, बट यहाँ पर आप मेरा स्किन टोन यानी फेस का जो स्किन टोन है वो थोड़ा सा आपको वार्म टोन प्रोवाइड किया जा रहा है। अदरवाइज कलर्स वगैरह मुझे काफ़ी नेचुरल लगा। आप कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको seven twenty P thirty F P S का वीडियोस कैसा लगा। तो गाइस ये वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है Realme C30 की बैक कैमरा से और इस फोन की बैक कैमरा से आप मैक्सिमम वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हो ten eighty P thirty F P S and front camera पे आप मैक्सिमम वीडियोस रिकॉर्डिंग कर सकते हो seven twenty P thirty F P S. यहाँ पर मैं नॉर्मली वर्क कर रहा हूँ एंड ये जो वीडियोस रिकॉर्डिंग हो रहा है ten eighty P thirty F P S back camera से। एंड गाइस यहाँ पर देख सकते हो कलर्स वगैरह मुझे कुछ ज़्यादा बूस्टेड इशू नहीं लगा, क्योंकि गाइस रियलमी का काफ़ी सारा प्रीवियस फ़ोन में देख चुका हूँ काफ़ी ज़्यादा बूस्टेड इशू मिलता है, खासकर ग्रीनरी कलर्स वगैरह। तो यहाँ पर वीडियोस के अंदर मुझे उतना बूस्टेड इशू नहीं लगा। यहाँ पर लाइट कंडीशन की बात किया जाए तो अच्छा लाइट कंडीशन है, बट हार्ड सनलाइट नहीं है। तो यहाँ पर वीडियो क्वालिटी वगैरह देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। एच डी आर थोड़ा सा मेंटेन करने का कोशिश किया जा चुका है, बट एच डी आर थोड़ा सा मेंटेन करने का कोशिश किया जा चुका है, लेकिन उतना अच्छा मुझे एच डी आर क्वालिटी इस फ़ोन का नहीं लगा। एंट्री लेवल का फ़ोन से चलो आपको एक average quality ten eighty P thirty P का वीडियोस मिल जाएगा।
तो गाइस यही था इस फोन का कुछ कैमरा वीडियो सैंपल। अब बात करें एंट्री लेवल वाइज आपको जो भी फोटोज क्वालिटी मिल रहा है वो काफ़ी बेहतर है, शार्पनेस लेवल काफ़ी अच्छे है, लेकिन पोर्ट्रेट शॉट इस फोन का मुझे एकदम बकवास लगा, कोई काम का नहीं है। क्लोजअप शॉट काफ़ी अच्छा है, लेकिन ओवरऑल कैमरा क्वालिटी की बात किया जाए, फोटो क्वालिटी थोड़ा सा बूस्टेड है, लेकिन overall output as a eight megapixel as a entry level की प्राइस पॉइंट के हिसाब से मैं कहूँगा काफ़ी बेहतर है। सेल्फी की बात किया जाए तो सेल्फी के अंदर आपको पोर्ट्रेट शॉट नहीं मिलता, तो ये अपडेट के बाद फिक्स किया जा सकता है। अगर रियलमी चाहे तो अपडेट के बाद फ्रंट कैमरा के अंदर पोर्ट्रेट मोड ला सकता है या ऑप्शन ऐड कर सकता है। इसके अलावा नाइट मोड की बात करें, नाइट मोड आपको ठीक ठाक मिला है, लेकिन अगर थोड़ा सा इंप्रूव हो जाता तो बेहतर रहता। अगर आपको एक कैमरा फ़ोन किनना है एंट्री लेवल पे तो थोड़ा आप और 500 या 1000 लगा दो तो आपको और भी सारा कंपटीशन ब्रांड मिल जाएगा, जहां पर इससे काफ़ी अच्छा आपको कैमरा फीचर्स मिल जाएगा। तो गाइस यही था आज का छोटा सा जानकारी Realme C30 के बारे में। इस फोन के ऊपर मैंने और भी काफ़ी सारा वीडियोस बना चुका हूँ, रिव्यू वीडियोस, ये फोन गेमिंग के मामले में कैसा रहेगा, ये सारे अगर आपको वीडियोस देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट करो। इस फोन के बारे में आपको और भी काफ़ी नॉलेज मिल जाएगा। तो आज का छोटा सा शानदार वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं और एक नए शानदार वीडियोस के साथ। तब तक के लिए गाइस गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।